दोस्तों, बिहार में बड़ी संख्या में परिचारी की भर्ती आने वाली है। इस भर्ती को आप अपकमिंग भर्ती मानकर चल सकते हैं, क्योंकि बड़ी संख्या का मतलब ये है कि अप्रॉक्स पचास हज़ार के करीब में ये सीटें रहने वाली है, क्योंकि परिचारी की भर्ती आज से नहीं, विगत कई वर्षों से नहीं आ रही है और इसको लेकर लगातार कई वर्षों से अपडेट भी दिए जा रहे हैं कि परिचारी की भर्ती अब आएगी, अब आएगी, अब आएगी। तो फाइनली अभी क्या है कि परिचारी भर्ती को लेकर अपडेट आना शुरू हो चुका है। अभी जो इससे पहले जो भी परिचारी की भर्ती को लेकर जो भी लोगों ने आवेदन दिया है उनका एग्जाम डेट को लेकर अभी अपडेट दिए गए हैं। साथ में जो परिचारी भर्ती की अब सिलेबस होगी वो नए सिलेबस जारी किए गए हैं। इसी सिलेबस के अकॉर्डिंग अब आप सभी की बहाली प्रक्रिया होने वाली है। इसके अलावा मैं पूरी अपडेट दूंगा कि इस परिचारी भर्ती के लिए फॉर्म भरने के लिए आपकी उम्र क्या होनी चाहिए, क्योंकि ये भर्ती सिर्फ 10वीं पास कैंडिडेट के लिए होता है। और बिहार के जितने भी आप विभाग देखते हैं जहां पर भी जो परिचारी होते हैं, परिचारी का मुख्य रूप से आप ये बोल सकते हैं कि ये चपरासी वाला जॉब होता है। जो भी आप देखते हैं हर कार्यालय में एक चपरासी तो चाहिए ही, जैसे कोई फाइल यहाँ से वहाँ देना हुआ या किसी को पानी पिलाना हुआ, अन्य कई सारे काम चपरासी को दिए जाते हैं। तो ये, ये एक तरह से समझिए चपरासी का ही आपके जॉब होने वाले हैं। ग्रुप डी स्तर की ये भर्ती होने वाली है। इसका पूरी प्रक्रिया जो कंडक्ट कराएगी बिहार एसएससी ही कंडक्ट कराने वाली है। अभी आपने देखा हाल ही में बिहार एसएससी ने इंटर स्तरीय भर्ती का भी फॉर्म लिया था, तो इसी अकॉर्डिंग इसका ऑनलाइन माध्यम से ही पूरी प्रक्रिया संपन्न होने वाली है। तो पूरी जानकारी डिटेल में अगर आपको जानना है तो इस video को अंत तक देखिए, हर एक जानकारी मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। Video अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। ऐसे लगातार अपडेट के लिए चैनल को आज ही Subscribe करें ताकि आगे भी जो भी इस प्रकार की अपडेट होगा मैं आप सभी को देने का काम करूंगा। और हमारे साथ Whatsapp Channel टेलीग्राम से जरूर जुड़िए, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहां पर भी मैं बहुत सारा अपडेट आपको देने का काम करता हूं। फिलहाल स्क्रीन पर चलता हूं, परिचारी भर्ती को लेकर जो भी अपडेट आ रही है और पुराने जो भी अपडेट है सभी अपडेट के बारे में मैं इस video में आपको बताने जा रहा हूँ।
दोस्तों अभी आप देख पा रहे होंगे हम बिहार एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस बोर्ड वाले सेक्शन में हैं और अभी क्या है कि परिचारी भर्ती को लेकर अब अपडेट आना शुरू हो चुका है। अभी जो अपडेट आई है ये सात अगस्त 2024 के डेट में आई है। परिचारी परिचारी विशिष्ट के पदों पर नियुक्ति हेतु प्रतियोगिता परीक्षा के संबंध में इन्होंने नोटिस जारी किया है। अब ये नोटिस में इन्होंने बताया है कि इससे पहले जो भी परिचारी की भर्ती को लेकर जिन्होंने भी आवेदन किया है उन सब की परीक्षा हो रही है, क्योंकि पहले जो प्रावधान था उसमें कोई परीक्षा नहीं होती थी। 10वीं में जो आपके नंबर होते थे, नंबर के आधार पर मेरिट बनता था, मेरिट के बाद आपकी इंटरव्यू होती थी और ज्वाइनिंग प्रक्रिया करा ली जाती थी। अब ये जो पुराने कैंडिडेट है, जो बहुत सारे कैंडिडेट दो हज़ार बारह में फॉर्म भरे हैं, इसके अलावा 2012 के बाद जितने भी परिचारी के जई कई बार वैकेंसी आई है तो उन सभी कैंडिडेट का अभी तक जो है ज्वाइनिंग प्रक्रिया नहीं हुई। तो जोड़ लीजिए जो 2012 में जो कैंडिडेट ने फॉर्म भरा होगा वो बैठे तो नहीं हो गए, ऐसे भी उनका उम्र खत्म हो चुका, कैंडिडेट कहीं ना कहीं सिलेक्टेड हो चुके होंगे। तो ऐसे भी ये जो अभी एग्जाम लिए जा रही है तो इसमें बहुत कम ही कैंडिडेट अपीयर हो पाएंगे, बहुत ज़्यादा सीट उसमें भी खाली रह जाएगी, ये ध्यान रखिएगा। तो इसमें वही बताया गया है कि जो कैंडिडेट 2012 के बाद जिन्होंने भी फॉर्म भरा है तो उन सबका डाटा जो है बिहार एसएससी के पास आई है। अब बिहार एसएससी उन सबका जो है एग्जाम कंडक्ट करवा रही है। एग्जाम कब होगा? तो एग्जाम उनका जो है 15 सितंबर 2024 के डेट में आयोजन हो रही है। दो पालियों में, प्रथम पाली सुबह 10 बजे से 12 बजे तक होगा, द्वितीय पाली 3 बजे से 5 बजे के बीच होगा। अब इसमें एक चीज़ और ध्यान रखिए कि इन्होंने सिलेबस भी अब जारी कर दिया है। अब जो आपकी नई भर्ती होगी परिचारी की, जो अप्रॉक्स पचास हज़ार के करीब इसमें सीट रहेगी, तो उसका सेम सिलेबस रहेगा जो सिलेबस मैं अभी आपको दिखाऊंगा। तो इससे बेनिफिट आपको भी हो गया कि नई भर्ती को लेकर सिलेबस आपको देखने को मिलेगा। और जैसे ही इस भर्ती का जो एग्जामिनेशन प्रक्रिया कंडक्ट हो जाएगी उसके बाद पता चलेगा कितने कैंडिडेट ने इसमें अपेयर हुए, कितने सीटें अभी भी बची हुई है। फिर आपको नई भर्ती को लेकर 2024 में ही आपको अपडेट देखने को मिलेगा, अप्लाई को लेकर भी नोटिस आपको देखने को मिलेगा, ये ध्यान रखिएगा। आइए मैं कुछ सिलेबस पहले दिखाता हूं। अब इस भर्ती का जो भी सिलेबस होगा वो 10वीं स्तर का होगा। पहले 8वीं स्तर का था तो 8वीं स्तर का यहाँ पर इन्होंने बताया है, ये आपके लिए नहीं है। नीचे आइएगा, 10वीं स्तर की जो भी सिलेबस है इसके आधार पर ही कार्यालय परिचारी परिचारी विशिष्ट की तैयारी आपको करना है। जिसमें देखिए भाई आपको 100 नंबर का इसमें एग्जाम होगा। एग्जाम में सामान्य अंक से जो है 30 नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे और सामान्य अंक में ये टॉपिक रहेंगे, जैसे एलसीएम हो गया, एचसीएफ हो गया, वास्तविक संख्या हो गया, परिमेय संख्या हो गया, अपरिमेय संख्या हो गया, पूर्णांक संख्या हो गया, वर्गमूल हो गया, घनमूल हो गया, प्रतिशत हो गया, लाभ हानि हो गया, बट्टा हो गया, विक्रय क्रय हो गया, साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, समय और दूरी हो गया, समानुपात हो गया। तो ये सब टॉपिक है, आपको सामान्य अंक में इन सब से प्रश्न पूछे जाएंगे, ये 30 अंक के रहेंगे। इसी अनुसार सामान्य जो ज्ञान है उससे भी आपको प्रश्न रहेंगे और 40 अंक के। और ये टॉपिक है, इन टॉपिक को आपको सिलेबस को देखिए और इन टॉपिक को आप तैयारी करिए। इसके अलावा सामान्य हिंदी से भी आप आपके जो है प्रश्न पूछे जाएंगे 30 अंक के। तो हिंदी में जैसे संज्ञा, सर्वनाम, लिंग, विशेषण, प्रविशेषण, पर्यायवाची शब्द, ये सब टॉपिक से भी आपको प्रश्न देखने को मिलेगा। और नोट में इन्होंने बताया है कि उपरोक्त पाठ्यक्रम शिक्षा विभाग बिहार सरकार स्वीकृत कक्षा 10वीं पाठ्यक्रम के आधार पर तैयार किया गया है। तो यही आपकी पाठ्यक्रम होने वाली है। अब नई भर्ती को लेकर भी मैं कुछ अपडेट आपको दिखाता हूं। हालांकि ये अपडेट पुराना है, बहुत पहले इन्होंने जारी किया था 21 दिसंबर 2023 के डेट में, जो कि बिहार सरकार सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा जारी किया गया था। सेवा में सभी अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव और सचिव बिहार पटना को लिखा गया था। सभी प्रमंडलीय आयुक्त बिहार, सभी जिला पदाधिकारी को ये जो लेटर है वो लिखा गया था। विषय देखेंगे, इसमें बताया गया है कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग के आगामी जो स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा होनी है, इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा होनी है, तो इसमें देखिए इंटर स्तरीय का अभी आपने हाल ही में देखा होगा फॉर्म फिलअप चला है। अभी जो है आपको बिहार एस के एसएससी के द्वारा ही जो सीजीएल फोर की वैकेंसी है ये भी आपको देखने को मिलेगा। जो वैकेंसी नहीं हुई है उन सबको कंडक्ट कराने को लेकर इन्होंने बताया है। इसी में देखेंगे कार्यालय परिचारी, परिचारी विशिष्ट को लेकर भी इन्होंने बताया है कि रिक्त पदों की अधियाचना उपलब्ध कराने के संबंध में जो है इन्होंने नोटिस लिखा था। तो मतलब क्या है कि जितने भी सीटें अभी भी खाली है, जैसे कार्यालय परिचारी का काम क्या होता है कि जितने भी कार्यालय आप बिहार में देखते हैं अलग अलग डिपार्टमेंट में, वहाँ पर हर कार्यालय में कार्यालय परिचारी रहते हैं। इनका काम होता है कि जो भी आ, ये ऑफिस वाला काम होता है, जैसे कोई फाइल यहाँ से वहाँ करना, उसमें कोई भी जो अधिकारी है उनको पानी चाय पिलाना, ये सब काम जो है परिचारी का रहता है, देख रेख वाला जो भी काम होता है ये मिलता है। तो ये वैकेंसी हर कार्यालय में आवश्यकता है और बहुत पहले से ये जो भर्ती है अभी तक नहीं आई है बिहार में, तो बड़ी संख्या में इसमें सीटें खाली है। अभी वही सीटें को लेकर इन्होंने नोटिस लिखा था कि आप हमें सीट उपलब्ध करवाए कि कहाँ कितनी सीटें हैं। साथ में ये जो भर्ती अब होगी आपकी नई आरक्षण की जो नियमावली है उसके अकॉर्डिंग होगा। यहाँ पर इन्होंने बताया है कि विदित हो कि बिहार राज्य विधानमंडल द्वारा बिहार अधिनियम उन्नीस स्लैश दो हज़ार तेईस से बिहार पदों एवं सेवाओं की रिक्तियों में आरक्षण अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजातियों एवं अन्य पिछड़ा वर्गों के लिए संशोधन अधिनियम 2023 अधिनियमित किया गया है। इसके अनुसार किसी स्थापन में सेवाओं और पदों की सीधी भर्ती से नियमित नियुक्ति में विभिन्न कोटियों के लिए नए सिरे से आरक्षण का जो प्रावधान है वो किया गया है। इसके अलावा एक और नोटिफिकेशन हमारे सामने है जो कि पेपर के माध्यम से अपडेट दिए गए थे। ये ये भी बहुत पहले का है, 2023 के करीब में ही ये पेपर में दिए गए थे। तृतीय और चतुर्थीय वर्ग पचास हजार पदों पर होगी बहाली। यानी क्या है कि बिहार एसएससी के थ्रू ही तृतीय और चतुर्थीय वर्ग दोनों को मिलाकर अप्रॉक्स पचास हजार के सीटों में बहाली प्रक्रिया होने की बात कही गई है। तो ये भर्ती आनी तय है क्योंकि इसका अपडेट आज से नहीं बहुत पहले से विगत दो वर्षों से लगातार दी जा रही है और उम्मीद रखिए ये 24 में इस बहाली प्रक्रिया को हर हाल में पूरी करा ली जाएगी। अभी आपने देखा कि परिचारी को लेकर अभी एग्जाम डेट आए हैं, जैसे ही इसका एग्जाम डेट जब कंडक्ट हो जाएगी उसके बाद जो भी इसमें भी रिक्त सीटें बचेगी उसके अकॉर्डिंग फिर नए सिरे से आप सभी का नोटिफिकेशन आएगा और बड़ी संख्या में इसमें आपको बहाली देखने को मिलेगा। तो जो भाई अगर 10वीं पास है, मैं उनको कहूँगा कि सिलेबस मैंने आपको बता ही दिया, उस सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी कीजिए। देखिए इसमें एज क्या होगा, तो एज आपकी 18 साल इसमें रहेगी, मैक्सिमम जो रहेगी इसमें 30 वर्ष तक मैक्सिमम रहेगा, एज में भी रिलैक्सेशन मिलेगा। इसमें हो सकता है ऑल इंडिया के कैंडिडेट को भी फॉर्म भरने का मौका दिया जाए, क्योंकि ऐसा होता है, क्योंकि आपने देखा होगा इंटर स्तरीय भी भर्ती थी तो ऑल इंडिया से कैंडिडेट फॉर्म भरे थे, तो इसमें भी 100% संभावना है कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट फॉर्म को फिल कर सकता है। इसमें आपके रिटन एग्जाम पर ही इस बार सिलेक्शन होगी। सैलरी अप्रॉक्स जो है आपकी 30,000 के करीब में इसमें होने वाली है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये अच्छी खासी सैलरी भी देगी आपको और अच्छी खासी काम भी है आपको बिहार में रहकर ही, बिहार के सरकारी विभाग में रहकर ही काम करना और परमानेंट जॉब होगी, सरकारी नौकरी होने वाली है। तो साथियों मैंने हर अपडेट आपको इसके बारे में बताया, बाकी आगे की जो भी फर्दर अपडेट होगा मैं आपको ज़रूर अपडेट कर दूंगा। आप हमारे साथ Whatsapp Channel, टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहां पर भी मैं सारा अपडेट देने का काम करता हूं।
साथियों अभी आपने देखा, मैंने आपको परिचारी भर्ती के बारे में पूरी जानकारी बताया। बाकी आगे की जो भी फर्दर अपडेट होगा मैं video के माध्यम से आप तक जरूर उपलब्ध करवाऊंगा। आप चैनल को Subscribe कर लीजिए, इस video को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो 10वीं पास है, ताकि उनको भी पता चले कि इस प्रकार की भर्ती बिहार में आने वाली है बड़ी संख्या में, वो भी अपनी तैयारी को बेहतर कर सके। बाकी हमारा अपडेट कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।